एक बार एक कंट्री nuclear weapons डेवलप कर ले तो क्या उसके बाद वो nuclear weapons को डिस्ट्रॉय करेगा? क्या ये पॉसिबल है? देखो, इतिहास में ये सिर्फ एक बार हो चुका है जब साउथ अफ्रीका ने nuclear weapons डेवलप किए और उसके बाद इन nuclear weapons को डिस्ट्रॉय कर दिया। और साउथ अफ्रीका की सरकार ने यह सब किया क्यों? देखो, इसके पीछे रीजन बहुत ही रेसिस्ट है। 1993 वो साल था जब साउथ अफ्रीका की जो व्हाइट गवर्नमेंट थी, जहां पर कोई ब्लैक लीडर नहीं था, इनको समझ में आ चुका था कि नेल्सन मंडेला बहुत ही जल्द जेल से बाहर आ जाएंगे और ये बनेंगे साउथ अफ्रीका के पहले ब्लैक प्रेसिडेंट। और ऑल टुगेदर जो व्हाइट रेसिज्म वाली अपार्थाइड पॉलिसी थी ये भी साउथ अफ्रीका में खत्म होने वाली है। तो जो व्हाइट साउथ अफ्रीकन की सरकार थी उन्होंने ये डिसाइड किया यूएसए के साथ मिलकर कि हम नहीं चाहते कि एक ऐसा देश सामने आए जिसका प्रेसिडेंट ब्लैक हो और उस कंट्री के पास nuclear weapons हो। और इसीलिए 1993 में चुपचाप साउथ अफ्रीका ने अपना न्यूक्लियर वेपन प्रोग्राम खत्म करने के बाद अपने न्यूक्लियर बॉम्ब्स को भी डिस्ट्रॉय कर दिया। और ये इतिहास में सिर्फ एक ही एग्जाम्पल आपको मिलेगा।